साथियों, जब हम योग के माद्यम से समस्याओं के समाधान की बात कर रहे हैं, दुनिया के कल्यान की बात कर रहे हैं, तो मैं योगेश्वर कृष्ण के कर्मयोग का भी आपको पुनस्मरन करना चाहता हूँ. गीता में बगवान कर्ष्ण ने योग की व्याख्या करते हुए कहा है, योगह करमसु कौशलम, अर्थात कर्म की कुसलता ही योग है, Efficiency in Action is Yoga. ये मंत्र सदा सरवदा हमें सिखाता है कि योग के द्वारा जीवन में अधीक योग्य बढ़ने की ख्यमता पैदा होती है. अगर हम अपना काम अनुशाशन से करते हैं, अपना दाइत्व निभाते हैं, तो भी एक तरह का योग ही है. साथियों, कर्मयोग का एक विस्तार और है. हमारी यहां कहा गया है, युक्त आहार विहारश्य, युक्त चेश्टश्य कर्मसु, युक्त स्वपनाव बोधस्य, योगो भवती दुखा, अर्थात, सही खानपान, सही डंग से खेलकूत, सोने जागने की सही आदतें, और अपने काम, अपनी डुटीज को सही डंग से करना ही योग है. इसी कर्मियोग से हमें सभी तकलिफों और समस्याओं का समाधान मिलता है, इतना ही नहीं, हमारे यहां निशकाम कर्म को, बीना किसी स्वार्थ के, सभी का उपकार करने की भावना को भी, कर्मियोग कहा गया है? कर्मियोग की ये भावना भारत के रग रग में रची बसी है. जब भी जरूरत पड़ी, भारत के इस निश्वार्थ भाव को पूरी दुनिया ने अनुभोग गया है.